हाय फ्रेंड्स, best business NB channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ओरिजिनल देसी चिक्स के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस बारे में पूरी विस्तार से जानकारी दी जाएगी दोस्तों, इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखना। ओरिजिनल देसी मुर्गी जो होती है दोस्तों, वो सबसे ज़्यादा प्रॉफिट देने वाली मुर्गी है। जी हाँ दोस्तों, पूरे देश में या देश के बाहर भी ऐसा कोई एरिया, ऐसी कोई जगह नहीं जहाँ पे इसके मीट की और अंडों की डिमांड बहुत नहीं होती। जी हाँ दोस्तों, सभी जगह इसके मीट की और अंडों की डिमांड अधिक होती है। ज़्यादातर घरेलू सबसे ज़्यादा पालने वाली जो मुर्गियाँ होती है वो ओरिजिनल मुर्गियाँ ही होती है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दूसरी नस्ल की मुर्गियाँ घरेलू लोग पालते नहीं। ओरिजिनल इसलिए पालते हैं दोस्तों क्योंकि ओरिजिनल देसी मुर्गी के अंदर रोग प्रतिकार शक्ति ज़्यादा होती है, इस कारण उस पर जो बीमारियों का अटैक है वो बहुत कम होता है और यह मुर्गी कोई भी मौसम में अच्छी तरह से ढल जाती है, कुछ भी खा पी कर जल्दी बड़ी होती है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, कुछ भी खा पी कर यह बढ़ती है करके ज़्यादातर एरिया में घर में पालने वाली जो मुर्गियाँ होती है वो सब तरफ ओरिजिनल देसी मुर्गी ही आपको मिलेगी। अब बात करते हैं ओरिजिनल देसी मुर्गी का business की। तो business के लिए दोस्तों सबसे पहले चूज़े की बात करते हैं। तो चूज़ा, ओरिजिनल देसी मुर्गी का चूज़ा आपको कोई हैचरी में मिलेगा नहीं। जी हाँ दोस्तों, ओरिजिनल चूज़ा आपको कोई हैचरी में नहीं मिलेगा। अगर कोई छोटी वाली हैचरा है, सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार चिक्स वाली, छोटी एकदम छोटी छोटी, जो छोटे इनक्यूबेटर लेके हैचिंग करके लोगों को चिक्स बेचते हैं, ऐसी जो छोटी हैचरियाँ होती है उनके पास आपको देसी चिक्स ओरिजिनल मिल सकता है। अगर वो अंडे पालने वाले लोगों से अगर इकट्ठा करके अगर आपको चिक्स निकाल के देते हैं तो उनके पास आपको ओरिजिनल देसी चिक्स मिल जाएगा, बट वो ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं मिलेगा, सौ, दो सौ, ढाई सौ इस छोटी क्वांटिटी में ही मिलेगा। और उसमें भी दोस्तों आपको दस से पंद्रह परसेंट चिक्स दूसरी प्रजाति का आ सकता है। जी हाँ दोस्तों, दस से पंद्रह परसेंट ओरिजिनल चिक्स नहीं रहेगा, क्योंकि उनको अंडे मिक्स मिलने का जो प्रतिशत है वो दस से पंद्रह परसेंट हो सकता है। इसलिए अस्सी से एटी फाइव परसेंट आपको वहाँ पे चिक्स मिल सकता है ओरिजिनल। तो आप ऐसी छोटी हैचरी से चिक्स ले सकते हो, या फिर आपके यहाँ पे कोई हैचरी वाला है आपके कांटेक्ट में तो ओरिजिनल देसी मुर्गी के अंडे आप खुद इकट्ठा करो और उस हैचरी से या फिर इनक्यूबेटर परचेस करके खुद निकाल लो, तो आपको ओरिजिनल देसी चिक्स जो है वो आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। अगर ऐसा नहीं कर सकते तो फिर कोई दोस्त होगा, कोई पड़ोसी होगा या कोई मुर्गियाँ पालने वाले लोग हैं, इनको आप चिक्स की ऑर्डर दे सकते हो। दस दस, पंद्रह पंद्रह, बीस बीस चिक्स इनसे भी खरीद सकते हो। बहुत सारे लोग अंडों पे मुर्गी बिठाते हैं और छोटा दो दिन का, चार दिन का चिक्स बेच डालते हैं, तो ऐसे लोगों से भी आप चिक्स खरीद सकते हो। अगर आप ऐसा भी नहीं कर सकते तो फिर दोस्तों आपको बाज़ार से ओरिजिनल देसी मुर्गी जो लोग पालते हैं उनके पास से या फिर बाज़ार से आपको देसी मुर्गियाँ लानी पड़ेगी उनसे आपको अंडों का उत्पादन करना पड़ेगा और उन अंडों पर आप मुर्गी बिठा कर भी अपने घर में ही चूज़ा बना सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप मुर्गियों से भी चूज़ा ले सकते हो, उनको ही उनके अंडों पे बिठा के, या फिर उनके अंडों को आप अपने घर के इनक्यूबेटर में रखकर भी घर का ही चूज़ा रेडी कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, दूसरे से अंडे ले, दूसरे से चूज़े ले, इससे सबसे बेहतरीन आप मुर्गियाँ ला लीजिए। मुर्गियाँ आपको तीन सौ रुपये से साढ़े तीन सौ रुपये के बीच में मार्केट में लोगों के पास इजीली मिल जाएगी। उनके अंडे से आप घर में ही इनक्यूबेटर में चूज़े बना सकते हो। अगर मान लो आपने बाज़ार से या कहीं से भी ए सौ या एक सौ बीस मुर्गियाँ अगर परचेस कर ली तो कम से कम लगभग जो एवरेज होता है दोस्तों वो पचास से पचपन अंडे आपको डेली मुर्गियों से मिलेंगे। अगर 50 से 55 परसेंट आपको Anda अगर मिलता है दोस्तों तो सीधा सीधा मंथली आप 1300 से 1400 चूज़े आराम से तैयार रेडी कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, एक महीने में आप 1300 से 1400 चूज़े बना सकते हो। अगर आप मुर्गी को बिठाकर चूज़े बना रहे हो, जी हाँ दोस्तों, मुर्गी से अगर प्रोडक्शन कर रहे हो तो ये जो आपका प्रतिशत है ये 700 से 900 के बीच में रहेगा। आप मंथली 700 से 900 चूज़े निकाल पाओगे मुर्गियाँ बिठाकर। मुर्गियों से प्रोडक्शन में आपका एवरेज तो घटेगा, बट आपका एक बेनिफिट होगा कि आपको ब्रूडिंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। चूज़े छोटे से दो महीने तक कैसे बड़े हो जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि उनके साथ मुर्गी रहेगी। ना तो आपको ब्रूडिंग का टेंशन, ना उनके पीने का टेंशन, ना उनके खाने का ज़्यादा टेंशन। मुर्गियाँ वो सब काम खुद चूज़ों को करा देती है। प्रोडक्शन कम रहेगा बट आपका जो हेडेक है वो कम होगा। कहने का मतलब दोस्तों सीधा सीधा ये है कि आपको देसी चिक्स का अगर business करना है, देसी मुर्गी को अगर पालना है, छोटे से बड़ा करके बेचना है, पूरी तरह से business करना है, तो आपको चूज़ा मार्केट में मिलेगा नहीं, चूज़ा आपको खुद का रेडी करना पड़ेगा। आसान शब्दों में समझा दूं दोस्तों, चूज़ों के लिए आपको खुद का ही प्रोडक्शन करना पड़ेगा। वो फिर आप इंक्यूबेटर लो, मुर्गियां अंडे पे बिठाओ या फिर दोस्त पड़ोसी से चूज़े इकट्ठा करो। चूज़े आपको मार्केट में, बाज़ार में किसी हैचरी में नहीं मिलेंगे। आपको घर के अंडों से चिक्स बनाना है, चिक्स को बड़ा करना है, बड़ा करके उसे बेचना है। आपका मंथली वीकली जितना भी आपका सेलिंग है वो हिसाब से आपको छोटी-छोटी बैचेस में खुद का ही चिक्स बनाना पड़ेगा, ताकि आपका प्रोडक्शन भी चलता रहे और आपकी सेलिंग भी चलती रहे। इसी तरह से इस business को आपको सेट करना पड़ेगा। ओरिजिनल देसी मुर्गियों में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट है दोस्तों। अगर आप इस business को शुरू का एक साल अगर कर लेते हो तो दोस्तों आप पीछे मुड़ के वापस कभी नहीं देखोगे और अपना प्रोडक्शन जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में करना शुरू कर दोगे। पूरे poultry business में सबसे ज़्यादा मुनाफा अगर कोई देती है तो ओरिजिनल देसी मुर्गी ही देती है दोस्तों। आप इसका business इजीली कर सकते हो।
आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर कीजिएगा। आप सभी का धन्यवाद।